अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट मोमिना बतूल और मैं आज आपके सामने हाजिर हूं अपने शो के एक नए एपिसोड के साथ जिसका नाम है golden moments with Venus. Viewers, आज की जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं वो क्या हैं, वो कौन हैं, वो कैसे दिखते हैं, ये सब हम आपको बताएंगे आज के शो में। लेकिन सबसे पहले जाकर आप उनका प्रोफाइल देखिए। हमारे साथ मौजूद है senior vice chairman All Pakistan C N G Association और patron in chief All City ताजर इत्तेहाद और इसके अलावा सी ई ओ हैं खान जी हॉस्पिटल के और सी ई ओ हैं हाजी सलीम खान ट्रस्ट के और हमारे साथ मौजूद हैं शुएब खान जी। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं इनकी लाइफ के बारे में। अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम अस्सलाम।
क्या हाल है, कैसे हैं?
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का लाख लाख करम है।
सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, आप माशाल्लाह इतना सब कुछ कर रहे हैं, शुरुआत आपने किस चीज़ से की थी?
देखिए जी, मैं मेरी वैसे तो बेसिक जो हमारा कारोबार है वो पेट्रोलियम और सी एन जी सेक्टर है और हम मैं माशाल्लाह थर्ड जनरेशन और मेरे जो बच्चे हैं वो फोर्थ जनरेशन, हम यही काम कर रहे हैं।
सही, अच्छा,
और हमारे पास जो एक साइड है यहाँ पे गुलशन इकबाल में, वो इतनी पुरानी है कि वो पाकिस्तान को जहेज़ में मिली।
हाँ,
मतलब उस वो पाकिस्तान बनने से पहले भी वो पेट्रोल पंप था, अभी भी पेट्रोल पंप है और हम ऑन करते हैं, हमारे आबाओ अजदाद से चलते हुए हमारे तक पहुँचा है।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
तो पेट्रोलियम से हमारा कारोबार वाबस्ता है।
हम्म,
इसके साथ साथ यहाँ पे एक तंजीम है आल सिटी ताजर इत्तेहाद, उसमें भी परफॉर्म करते हैं, Business की सियासत करते हैं।
जी जी, बिल्कुल,
मैं इस साल फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान में एम सी मेंबर हूँ सी एन जी सेक्टर की तरफ से, वो भी Business एक्टिविटी वहाँ चलती रहती है।
ओके, हम्म हम्म,
उसके साथ साथ कुछ थोड़ा सा वालदैन के इसाले सवाब के लिए मैंने एक ट्रस्ट बनाया, जिसका आपने भी कहा कि हाजी सलीम खान ट्रस्ट के नाम से।
जी जी,
और जनवरी दो हज़ार सत्रह में मैंने उसके तहत एक हॉस्पिटल बनाया, मंगो पीर, एक कराची का एक पसमानदा इलाका है वहाँ पे।
हाँ, सही,
और वहाँ माशाल्लाह तमाम जो भी नीडी पीपल्स होते हैं, डिज़र्विंग लोग होते हैं, उनका फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करते हैं।
हम्म, अच्छा,
पाँच तीस बेड का एक जनरल हॉस्पिटल है और पाँच साल साढ़े पाँच साल से हम उसे चला रहे हैं।
हम्म,
अल्लाह पाक ने हमें एक सादत दी अपने वालदैन के इसाले सवाब के लिए।
सही। किस तरह के लोग आते हैं आपके पास ज़्यादातर?
देखिए जी, वो जो इलाका हमने मुंतखब किया है मंगो पीर, वहाँ सब लेबर तबका रहता है और आसपास तमाम फैक्ट्रियाँ हैं मार्बल की, तो वो लेकर लेबर तबका ही हमारे पास आता है।
हाँ। हम्म। सही।
शुरू में मैंने कुछ नॉमिनल सी फ़ीस रखी, एक पचास रुपये पर्ची की, तो मैंने रियलाइज़ किया लोगों को पचास रुपये देते हुए भी ना उनको बड़ा तकलीफ़ होती थी, तो मैंने फिर उसको ओ पी डी बिल्कुल फ्री कर दी।
हम्म। सही।
और जो भी नीडी पीपल होते हैं हमारे पास यहाँ गायनी बहुत अच्छी है, मेजर ऑपरेशन करते हैं, कंप्लीट एक जनरल हॉस्पिटल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जिस मर्ज़ में भी मुब्तला कोई शख्स आता है तो हम दिलो जान से उसकी खिदमत करते हैं ताकि उसके तवस्सुत से मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत होने में कुछ तखफ़ीफ़ हो सके।
सही। तो इसका हॉस्पिटल का बनाने का मकसद यही था आपका कि आपके जो वालिदैन हैं उनको ईसाले सवाब जो है जा सके।
और जी बिल्कुल नहीं, देखें हमारे वालिदैन हमें इतना नवाज के जाते हैं कि हम पूरा उम्र बैठ के आराम से खाते हैं, हमारी औलाद भी आराम से खाती है।
सही। बिल्कुल ऐसे हैं।
तो जब आ, हम अपने वालिदैन के लिए क्या करें, और जब रोज़ से महशर अपने वालिदैन से मुलाकात होगी तो उनके लिए कोई तो गिफ्ट लेके जाएं, कोई तो तोहफ़ा लेके जाएं।
सही। हम्म। हम्म।
और फिर वालिदैन के लिए तोहफ़ा जो है ना वो उनके स्टैंडर्ड के मुताबिक ही होना चाहिए।
बिल्कुल।
ये नहीं है आज भी हम अपनी ज़िंदगी में अपने घर वालों के लिए, वाइफ के लिए या अपने वालिदैन के लिए कोई चीज़ लेके जाते हैं, गिफ्ट लेके जाते हैं, तो हम यकीनी तौर पे एक अच्छी चीज़ का इंतखाब करते हैं जिसे वो देख के खुश हो।
हम्म। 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 बिल्कुल सही।
मैंने भी उसी सोच से ये सब कुछ किया। मगर जैसा आपने मुझसे एक सवाल किया कि ख़याल कैसे आया, ये स्टोरी मैं कई दफ़ा मुख्तलिफ चैनल्स पे लोगों को।
हाँ। Actually I just want to know कि आपको ये जर्नी स्टार्ट कहाँ से हुई, ऐसी क्या चीज़ आपके दिमाग में आई कि आपको लगा कि मुझे ये चीज़ करनी चाहिए?
देखें जी, मैं तो एक प्रोफेशनल बिजनेसमैन था, और बिजनेसमैन जो होता है ना उसका काम होता है सिर्फ पैसा कमाना, और मैं भी उसी धुन में सवार था और मैं पैसे कमाना कमाता था, और उस पैसे कमाने की धुन में हम कुछ भी नहीं देखते, हम बड़े सख्त होते हैं।
बिल्कुल, इसीलिए मैंने ये सवाल किया। बिल्कुल। सही। सही। सही।
और बिजनेसमैन की जेब से पैसा निकालना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है।
ओहो।
मैं ये बात है सन दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस, दो हज़ार ग्यारह की, जब मैं रात को सोता था तो मुझे ख्वाब में आता था कि मैं किसी हॉस्पिटल जैसी जगह पे घूम रहा हूँ और मैं मरीज़ों से पूछूँ भाई आपकी तबीयत ठीक है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
फिर दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार बारह में इतने शिद्दत से ये ख्वाब आने लग गए कि मैंने इसकी ताबीर अपने कुछ दोस्तों से और ताबीर करने वाले लोग जो समझते हैं उनसे पूछने की कोशिश की।
हम्म। सही।
मुझे कुछ लोगों ने कहा कि शायद आप बीमार होने वाले हैं, किसी ने कहा कि आपकी दूसरी शादी जो है ना किसी डॉक्टर से होगी या किसी नर्स से होगी।
हाँ।
मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय होती थी जी, लोग बताते थे।
मतलब इस तरह की ताबीरें आपको बताई गई।
फिर हमारे एक बहुत अच्छे बुज़ुर्ग हैं, क्योंकि मुझे ना डेली ये ख्वाब तंग करते थे, डेली रात को मैं सोऊं और इस ख्वाब की वजह से मैं उठ जाता था।
हाँ। हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो फिर हमारे एक बुज़ुर्ग हैं, मैंने उनसे भी इसी तरह तज़किरा किया कि मुझे रोज़ रात को ये ख्वाब आता है। तो उसने कहा यार आप इसमें कोई मुस्बत पहलू देखो।
हाँ। हाँ।
कहीं ऐसा तो नहीं है आपने कोई हॉस्पिटल बनाना है?
हाँ।
मैंने कहा भाई मेडिकल फील्ड से मेरा वास्ता ही नहीं है, मैं कैसे हॉस्पिटल बनाऊंगा?
बिल्कुल।
ये वो ख्वाब था जो मुझे तंग करता था।
सही।
और आप, मैं इतने खुशी महसूस करता हूँ, अक्सर आप अंग्रेज़ का एक एक जुमला सुनते हैं, Dreams come true.
हाँ। Yes.
तो ये मेरा ख्वाब है जिसे मैंने पूरा किया, इसको मैंने अपने वालिदैन के नाम पे डेडिकेट किया। और आप यकीन करें पाँच साल से जब से मैं इस फील्ड में आया और मैंने यहाँ काम शुरू किया, लोगों की लोगों की जो है दुआएं समेटना शुरू की। तो मेरी
बहुत कम दुनिया में ऐसे लोग होते हैं, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, कि जिनके ख्वाब पूरे होते हैं।
बिल्कुल।
तो आप माशाल्लाह से खुशनसीब इंसान हैं कि आपने अपने ख्वाब को पूरा किया,
अपने सामने शर्मिंदा ताबीर किया। देखें जी, और ख्वाब भी देखें, ये अल्लाह पाक ने मुझसे काम करा, मेरी इस्तिताअत या थी या नहीं थी। मैंने जैसे कहा कि मैं एक प्योर बिजनेसमैन था और सिर्फ Business करना मुझे आता था, मगर अल्लाह पाक ने पकड़ के मुझे इस काम में लगाया। मैं अपने आप को बड़ा अच्छा वो समझता हूँ कि मुझे ये सादत मिली और ख्वाब के थ्रू मिली, और अल्लाह पाक ने ना चाहते हुए, मेरे ना चाहते हुए मुझसे ये काम लिया, क्योंकि अगर मुझे ये ख्वाब नहीं आते और मैं इसको शर्मिंदा ताबीर नहीं करता तो आज मैं बिजनेसमैन ही होता और मेरी शनाख्त बिजनेसमैन की हैसियत से ही होती।
सही।
मगर इसका रिवॉर्ड इतना बड़ा है ना, सबसे बड़ा रिवॉर्ड तो ये मिलता है आपको कि आप ज़हनी तौर पर बहुत आसूदा हो जाते हैं।
अल्लाह ने आपको अपनी मखलूक की खिदमत के लिए चुन लिया, इससे बड़ी और क्या बात होगी।
देखिए जी, एक तो आप आसूदा हो जाते हैं बहुत, आपको दुनिया की सारी फिक्र जिक्र ख़त्म हो जाती है इस काम के बाद ना, जब आप खल्क़ खुदा की खिदमत के, क्योंकि वो हमारा कोई कमर्शियल प्रोजेक्ट नहीं है, वहाँ हमने सिर्फ देना ही देना है और लोगों की दुआएं समेटनी है। आप यकीन करें, एक पेनाडोल एक रुपए की मिलती है, दस रुपए का पत्ता है, वो भी किसी को दे के आप इतनी दुआएं खरीद सकते हैं जो आप एक अरब रुपए खर्च करके नहीं ले सकते।
हाँ। तो आपने जब से हॉस्पिटल बनाया, लोगों के साथ आपका इंटरेक्शन होता है, आप मिलते हैं लोगों से?
बिल्कुल जी, मैं डेली बेसिस पे डेली बेसिस पे वहाँ जाता हूँ और आस्ता आस्ता, जैसे आपने एक देखा होगा मुन्ना भाई एम बी बी एस, एक बड़ी मशहूर Film थी, वो भी बन गया हूँ।
क्या रिस्पॉन्स आता है उनका? जी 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 जी।
मुझे मेडिकल फील्ड का भी बहुत अच्छी तरह पता चल गया, मुख्तलिफ बीमारियों का पता चल गया।
अच्छा।
और हमारा काम होता है बस सिर्फ लोगों को ना दिलासा देना वहाँ पे और उनको ये खुशी देना।
सही।
देखें जी, घर में जब कोई एक फ़र्द बीमार हो जाता है, आपकी वालिदैन या बहन या भाई, वाइफ, बच्चे, उससे पूरा घर डिस्टर्ब हो जाता है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
तो फिर वो जब कोई आदमी बीमार होता है ना, बड़ा सेंसिटिव हो जाता है और उसको छोटी छोटी चीज़ों पे भी ना बड़ा एक चिड़चिड़ापन आ जाता है।
एक चिड़चिड़ापन आ जाता है, बीमार रह रह के बंदा जो है बीमार वो।
और अक्सर आपने सुना होगा कि जब हम किसी मरीज़ की अयादत के लिए जाते हैं तो मरीज़ हमें कहता है यार मेरे हक़ में दुआ करो कि मैं ठीक हो जाऊं।
बिल्कुल।
जबकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जब आप किसी बीमार की अयादत करने जाएं उस बीमार को कहें कि वो आपके हक में दुआ करे, क्योंकि जब कोई शख्स बीमार होता है तो अल्लाह के इंतहाई नज़दीक हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल सही।
वो शख्स जब आपके लिए दुआ करेगा तो यकीनी तौर पे एक आपके लिए बहुत मामलात आसान हो जाएंगे।
हम्म। सही, रास्ते खुल जाएंगे।
तो ऐसा शख्स जो कि अल्लाह के करीब हो चुका है, उसकी कोई खिदमत करना मेरे ख़्याल में ये बहुत अच्छा काम होता है कि ऐसे लोगों की खिदमत करना जो किसी वजह से।
हम्म। हम्म। नहीं, आप कितना बैठते हैं ऐसे लोगों में जाके उनके दुख सुनते हैं?
देखिए मैं मैं सुबह तकरीबन जो है ना बारह एक बजे चला जाता हूँ और मगरिब तक सात बजे तक वहीं रहता हूँ।
अच्छा, मतलब आप लोगों में, उन लोगों में बैठते हैं आप?
बिल्कुल फ्रिक्वेंटली बैठता हूँ और हफ्ते में चार दिन तो लाजमी मुझे वहीं वो होना होता है, क्योंकि डे एंड डे हाथ पे हाथ ना आपने डिसीज़न लेना होता है कि ये पेशेंट है, इसको फ्री करना है, इसके ऊपर इतना खर्चा होना है, उसके फ़ंड उसी टाइम अरेंज करना, उसके लिए मेडिकेशन अरेंज करना, उसके लिए सर्जन अरेंज करना, अगर गायनी का पेशेंट है तो उसके लिए भी सर्जन अरेंज करें ताकि बोन बेबी जो इस दुनिया में आएगा।
हाँ, बिल्कुल सही। हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगती है, जैसे मैंने आपको तज़किरा किया था कि हमारे यहाँ गायनी बहुत ज़्यादा है और तकरीबन दो तीन बच्चे डेली पैदा होते हैं।
सही। सही।
आप यकीन करें मैंने हज़ारों बच्चों के कान में अजान दी जो इस दुनिया में आते हैं, और उस टाइम पे ये बहुत बड़ी एक सादत मुझे अल्लाह मियाँ ने दी कि वो बच्चा जो इस दुनिया में आया है तो उसकी अजान की आवाज़ है वो मेरे मुंह से निकलती है और मैं उसे आ, उस बच्चे की इस दुनिया में आमद पे उसके कान में अजान देता हूँ।
वाह। हाँ। हाँ। हम्म।
मैं कहता हूँ इससे बड़ी सादत अल्लाह पाक दे ही नहीं सकता किसी को।
बिल्कुल बिल्कुल।
हज़ारों के हिसाब से बच्चे हम पैदा कर चुके हैं वहाँ पे। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में इजाफ़ा होता है और हमें अपने इस निस्बत पे बड़ा फ़ख्र है कि हमारे किसी छोटे से काम से हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इजाफ़ा हो रहा है।
हम्म। माशाअल्लाह। बिल्कुल।
ये तो एक छोटी सी मैंने आपको सादत बताई, हालांकि देखा जाए तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं कि बच्चा पैदा हुआ और घर में कोई भी फ़र्द उसको कान में अजान दे देता है।
अजान दे सकता है ऑब्वियसली।
मगर मुझे ये सादत हासिल है कि मेरी कोशिश होती है कि जो भी बच्चा हॉस्पिटल में पैदा हुआ हो उसे अजान मैं दूँ।
हाँ। सही।
एक बस एक छोटा सा बहुत खुशी महसूस होती है कि मैं इस आने वाले बच्चे की कान में पहला लफ्ज़ जो है ना मेरा पड़ा।
हाँ हाँ हाँ। सही।
और फिर देखें जी हमारे यहाँ
अजान की आवाज़ पहले जो है वो आप सही।
मैं उनसे कान में अजान देता हूँ, तो मुझे अपने इस अपॉर्चुनिटी पे जो मुझे मिलती है वहाँ पे मैं इससे बड़ा खुश होता हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे इतनी बड़ी सआदत दी।
हम्म। सही।
और दूसरा मेडिकल फील्ड ऐसी है जी, वक्तन फ़वक्तन मेडिसिन पिछले दो अदवार में जो हमारे पास तब्दीली सरकार थी उन्होंने मेडिसिन के रेट इतने बढ़ा दिए कि एक आम आदमी जो थोड़ा खुशहाल भी होता है उसके घर में खुदा ना खास्ता कोई बीमार हो जाए, आप यकीन करें वो बहुत परेशान हो जाता है।
हम्म। हाँ हाँ। तो अभी जो है मेडि मेडिसिन्स की जो रेट्स हैं अभी सही हैं?
नहीं जी, बहुत हाई फाई है, बहुत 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 ज़्यादा हो गए हैं।
अभी तो बहुत ज़्यादा महंगाई हो चुकी है।
पेट्रोल देखें आप कहाँ चला गया, चार पाँच दिन के अंदर साठ रुपये लीटर चला गया। उससे
और ये जो सी एन जी है, ये हर दूसरे दिन जो है सी एन जी का फुकदान क्यों पड़ जाता है? सी एन जी बंद कर देते हैं, ये क्या होता है?
देखिए जी, मुशर्रफ दौर में हमें बुलाया गया कि आप आएँ और उस वक्त ज़रूरत थी कि जी आप ये वाला काम शुरू करें, हमारे पास गैस भी वाफिर मिकदार में है। और हमेशा हमें ये वादा किया गया कि सी एन जी और पेट्रोल जो है वो थर्टी सेवेंटी का रेशो रहेगा, पेट्रोल महंगा होगा और सी एन जी सस्ती रहेगी।
हाँ। हम्म।
हमने इस वादे के साथ हम यहाँ आए, हमने तकरीबन चार अरब मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट की।
अच्छा।
पूरे पाकिस्तान में तीन हज़ार छः सौ स्टेशन बने और इससे तकरीबन डायरेक्ट चार लाख लोग और इनडायरेक्ट तो तीस पैंतीस लाख लोग वाबस्ता हैं इस इंडस्ट्री से, जिसे सी एन जी इंडस्ट्री से।
हम्म। अच्छा, सी एन जी की इंडस्ट्री से। अच्छा।
वक्त के साथ साथ ज़ाहिर गैस कम होती गई।
हम्म।
हम एक वक्त आया दो हज़ार सात और दो हज़ार आठ में पूरी दुनिया में गाड़ियों में सी एन जी इस्तेमाल करने वाले एक नंबर पे मुल्क बन गए।
हम्म। सही।
हमारे पास एक पोर्टफोलियो आ गया, बाकी तो किसी चीज़ में पाकिस्तान वन नंबर है ही नहीं। और उसकी वजह से एनवायरनमेंट फ्री हुआ, पोल्यूशन ख़त्म हुई, सस्ती गैस थी, गरीब आवाम के काम आई, rickshaw driver, taxi driver, public transport, Supreme Court के हुक्म पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सी एन जी लगाई गई।
हम्म हम्म। पोल्यूशन कम हो जाती है उससे। हाँ हाँ। हम्म।
फिर शही किस्मत, जिस तरह आप देखते हैं कि दो आलमी जंग पानी पे हो चुकी हैं, वो तीसरी भी उसी पे होनी है।
अच्छा।
पाकिस्तान में बोहरान आया तो गैस पे जंग शुरू हो गई। हर सेक्टर ने चाहा कि गैस उसे मिले।
अच्छा। हाँ।
हमारी चूँकि मुद्दत ही बहुत थोड़ी थी, हम हमें तो आए हुए भी बीस साल भी नहीं हुए।
हम्म।
बीस साल किसी भी इंडस्ट्री के लिए ना बहुत छोटा सा एक वो होता है, वक्फा होता है।
हम्म।
तो हमसे गैस छीन ली गई। इसी तरह पहले हफ्ते में दो दिन बंद करें, फिर तीन दिन बंद करें, फिर कभी ढाई महीने के लिए फ्रिक्वेंटली बंद कर देते हैं।
अच्छा। बिल्कुल। अभी अचानक पता चलता है कि सी एन जी स्टेशंस जो हैं वो बंद हो चुके हैं।
अब आप एक पूरे पूरे पंजाब में बंद पड़े हैं, सिंध में सिर्फ दस परसेंट सी एन जी station खुले हैं, बाकी सब बन गए।
हाँ। हम्म।
वजह क्या बनी कि पेट्रोल से कई गुना ज़्यादा रेट हो गया। अब इस टाइम
यहीं से हम अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे, मुझे जाना है ब्रेक पे। तो व्यूअर्स, मैं मिलूंगी आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। Welcome back viewers, हम आ गए हैं ब्रेक से वापस और इस वक्त हम बैठे हैं शुएब खान जी के साथ और बड़ी अच्छी बातें चल रही थी। तो मुझे ये बताएं कि हम बात कर रहे थे कि सी एन जी जो है वो एकदम से जो है मिलना बंद हो गई, ये स्टेशंस क्यों बंद कर दिए जाए?
देखें जी, जैसे मैंने आपको बताया कि सी एन जी हमेशा सस्ती होनी थी और पेट्रोल महंगा होना था।
हाँ।
अब इस टाइम पे तीन सौ दस रुपये के जी सी एन जी है और दो सौ दस रुपये अब आके साठ रुपये बढ़ने के बाद दो सौ दस रुपये में पेट्रोल मिल रहा है पर लीटर।
हाँ। हम्म।
आप मुझे बताएं कौन आदमी जो है ना सी एन जी डलवाएगा?
सही।
सब लोग सस्ता फ्यूल लेंगे ना पेट्रोल।
तो अब फ्यूल सस्ता तो नहीं है।
और देखें जी, सी एन जी से तो सस्ता हो गया ना, सी एन जी से सस्ता हो गया।
अच्छा।
सी एन जी हम पहले लोकल गैस पे थे, सी एन जी की वजह से जो है ना इन्वायरमेंटल फ्री के साथ साथ पेट्रोल का जो जो हम बाहर से पेट्रोल मंगवाते हैं और जो हमारा डॉलर इन्वॉल्व होता है उसमें बहुत कमी होती थी, क्योंकि गाड़ियाँ आधी से ज़्यादा पेट्रोल सी एन जी पे चलती थी।
हम्म हम्म सही।
कराची शहर की अगर आप बात करें तो सदर आज से दस पंद्रह साल पहले कैसा था, अब आप जाके देखें कोई धुआं नहीं है वहाँ पे, कोई आपको जो ना डस्ट नहीं मिलती, सिर्फ सी एन जी की वजह से।
हम्म सही।
मगर इन लोगों को
यानी कि लोगों ने जो है सी एन जी पे अपनी गाड़ियां करवा ली।
करवा ली थी, मगर अभी लास्ट ईयर दिसंबर में, दिसंबर से लेके फरवरी तक ढाई महीने के लिए सिंध के चैप्टर को बंद कर दिया गया।
अच्छा अच्छा,
अब आप जो सी एन जी पे गाड़ी चलाते हो ढाई महीने क्या करेगा वो, क्या घर में फारिग बैठा रहेगा?
वही ना, तो फिर क्या करेगा, फिर वो पेट्रोल पे चलाएगा।
उसके बाद जब सी एन जी इस अमल से पहले हम सिर्फ सिंध की अगर बात करें तो हम एक सौ दस से लेके एक सौ ग्यारह एक सौ पंद्रह तक M M C F D gas per day use करते थे।
हाँ। हम्म
जब ये ढाई महीने के बाद सेक्टर खुला, आप सिर्फ तीन M M C F D gas use करते हैं।
हम्म
सारे लोगों ने गाड़ियाँ ही कन्वर्ट कर दी, हटा दिया, बेरोज़गार हो गए।
सही
ये तब्दीली सरकार जो कि ये वादा लेके आई थी कि एक करोड़ नौकरियां देंगे, पचास लाख घर देंगे, एक करोड़ में से चार लाख तो हमारे लोग बेरोज़गार हो गए।
सही, बिल्कुल।
ठीक है, एक आदमी ने अपना घर बेचा, अपनी दुकान बेची, अपना सोना बेचा, बैंकों से लोन लिया और सी एन जी सेक्टर में अपनी इन्वेस्टमेंट की।
हाँ।
आज वो कहाँ खड़ा है?
हम्म
वो जो मशीनें हैं हमारी वो स्क्रैप हैं, तीन डब्बे के उस पर जाएंगी, मगर बेरोज़गारी कितनी फैल गई।
हम्म
आप देखें आजकल जो बेरोज़गारी का आलम है, जगह जगह लोग जो ना खुदकुशियाँ कर रहे हैं, स्नैचिंग देखें।
सही। ये आप उस दौर की बात कर रहे हैं जब खान साहब आए थे।
बिल्कुल बिल्कुल, जो तब्दीली
तो जब वो आए थे तब आप ये भी तो देखें, ये उनमें यही कहती हूँ कि उनका बैड लक है कि जब वो आए थे तो कोविड आ गया था।
देखिए जी, कोविड ने पूरी दुनिया को मुतासिर किया, ठीक है।
बिल्कुल ऐसा ही है।
कोविड के बाद क्या हुआ?
हाँ।
उसके बाद तो चलना चाहिए था ना सब कुछ।
सही
कोविड में सिर्फ आम आवाम ने सफ़र किया, कारोबारी हजरात ने सफ़र किया, गवर्नमेंटों गवर्नमेंटों के तो मज़े आए हुए थे, उनको तो दबा दबा के फ़ंड मिल रहे थे।
सही। हम्म
और ये मुझे बताएं कि समेत कारोबारी तबके के आम आवाम ने पाकिस्तान में कोविड में कैसा ज़बरदस्त किरदार अदा किया कि बाहर के मुल्कों ने भी हम लोगों की तारीफ़ की कि पाकिस्तान जैसा एक मुल्क जहाँ के कोविड की जो भी एस ओ पीस थी उस पर अमल किया गया।
हम्म सही।
कोविड के बाद क्या हुआ?
हम्म
कोविड के बाद भी यही सारे सिलसिले हैं। वजह क्या है? देखें जी, हमारा मुल्क जो है पाकिस्तान, अल्लाह पाक इसको सलामत रखें, यहाँ एनर्जी क्राइसिस है।
बिल्कुल।
एनर्जी में सिर्फ गैस नहीं आती, गैस है, बिजली है, वो तमाम ज़राए जिससे तवानाई पैदा होती है उसके लिए एनर्जी की ज़रूरत है।
यहाँ पे तो सिर्फ बिजली के बिल्स पैदा होते हैं और बिजली नहीं आती है, ये तो वो सीन चल रहा है।
इस वजह से देखें जी, तवानाई को बहरान को हल करने के लिए जिन लोगों को काम करना चाहिए था वो नहीं थे, ना अहल लोगों को बिठाया गया था।
हम्म
आप एक माशाल्लाह well known T V anchor हैं, मैं एक आदमी का आपको सामने ले आऊँ कि इसकी बाईपास सर्जरी कर दें, आप कर लेंगी?
हम्म मैं कभी भी नहीं करूँगी, मैं कैसे कर सकती हूँ।
तो ऐसे लोग जिनका उस सेक्टर से वास्ता नहीं होता उनको हमारे पे क्यों मुसल्लत किया जाता है?
चलें बात कर लेते हैं फिर मौजूदा हुकूमत की। अभी जो हुकूमत आई है और एकदम से एक के बाद एक उन्होंने महंगाई का जो एक बम फोड़ा है, आपको भी पता है, हमें भी पता है, अवाम पे बहुत बुरे हालात हैं सबके साथ, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले पेट्रोल बढ़ा था तो तब भी लोग चीख रहे थे, और अब तो आ, मेरे ख्याल में दो सौ सत्रह रुपये हुआ, दो सौ दस रुपये हो गया।
दो सौ दस रुपये
तो इससे भी आगे जाने का इम्कान था, लेकिन प्रोटेस्ट हुआ उसकी वजह से शायद वो डर गए या फिर वो रुक गए।
नहीं जी, गेट रेडी रहे, ये तो तीस रुपये करीब अभी भी जो पेट्रोलियम प्राइस है उसमें आठ से पैंतालीस रुपये का डिफरेंस है। फिर तीस रुपये उसमें लेवी टैक्स जो Government लिया करती थी वो नहीं ले नहीं ले रही। सत्रह परसेंट जी एस टी पहले Government लिया करती थी वो नहीं ले रही। देखिए जी, यूक्रेन और रूस में जंग हुई, उसका मलबा पूरी दुनिया में आया, ठीक है, एनर्जी क्राइसिस आए, पेट्रोलियम क्राइसिस आए, तो ये इतनी बड़ी बड़ी आलमी ताकतें जो बैठी हुई हैं वो इन चीज़ों को क्यों नहीं कंट्रोल करती, वो क्यों पूरी दुनिया को डिस्टर्ब करती हैं?
सही,
हमारा रूस की और यूक्रेन की जंग से मौजूदा हुकूमत को जी आए हुए तो अभी जुम्मा जुम्मा दस दिन हुए, और मगर ये ज़रूर है कि इसके पुराना दौर जो था दो हज़ार अठारह से पहले, उसमें यकीनी तौर पे एनर्जी क्राइसिस पे इन्होंने बहुत ज़्यादा काबू पा लिया।
मौजूदा हुकूमत के बारे में क्या कहना चाहेंगे? हाँ, हाँ,
देखिए, मैं एक बिजनेसमैन हूँ, मुझे किसी और चीज़ों से सरोकार नहीं है। मुझे तो इतना पता है कि मेरा काम पेट्रोलियम और गैस से चलता है, मुझे गैस चाहिए, और मुझे गैस जो है ना, मेरा कोई अपना कुआं तो है नहीं, Government ऑफ पाकिस्तान ही मुझे ये पूरा करके देगी कि जी ये गैस है, आप इसको इस्तेमाल करें, चाहे वो किसी भी पर्पज़ के लिए हम यूज़ कर रहे हों, गाड़ियों में डाल रहे हों, इंडस्ट्री चला रहे हों।
हाँ।
तो जब तक पाकिस्तान के एनर्जी क्राइसिस ख़त्म नहीं होंगे उस वक्त तक जो है ना ग्रोथ बहुत मुश्किल है, चाहे कोई भी Government आ जाए।
सही।
तो सबसे पहले बहैसियत एक बिजनेसमैन में तो तमाम जो भी अभी भी जो बरसर इक़्तिदार लोग हैं, खुदारा खुदारा पाकिस्तान के एनर्जी क्राइसिस को ख़त्म किया जाए ताकि हम लोग कारोबार कर सकें। देखिए, कोई चीज़ महंगी होना या सस्ती होना, पूरी दुनिया में, आलमी दुनिया में महंगाई हो रही है, मगर आप Business तो करने दें, कोई आदमी कमाएगा तो वो सस्ती हो चाहे महंगी, वो चीज़ ख़रीद लेगा।
सही। सही।
जब उस चीज़ का वजूद ही नहीं है, एक आदमी की बाइंग पावर ही नहीं है, उसको आपने बिल्कुल तीस हज़ार चालीस हज़ार रुपये में कोई आदमी घर चला सकता है आजकल? नहीं चला सकता। तो आप उसकी जो है ना ग्रोथ तो करें, उसकी सैलरी बढ़ाएं, कारोबार लेके आएँ। सारी दुनिया में कारोबार ही एक ऐसी चीज़ होती है जिससे पूरी मईशत चलती है।
सही।
हमारे यहाँ जो है ना सिर्फ सियासत होती है, पेट्रोलियम प्राइस पे भी सियासत होती है। इमरान खान साहब ने माशाल्लाह तीन चार महीने पेट्रोलियम प्राइस नहीं बढ़ाया, उसे सब्सिडी देते रहे और एक ही दफ़ा में फिर वो सब्सिडी जो है ना हमारे ऊपर नज़ला बन के गिरी। तो ऐसी सब्सिडी का क्या फ़ायदा था, थोड़े थोड़े करके बढ़ाते तो आज हम इस क्राइसिस में नहीं होते। आज आप यकीन करें, लोग पेट्रोल पंप के सामने से गुजरना गवारा नहीं करते, इतना महंगा फ्यूल हो गया है, कोई लेने को तैयार ही नहीं है। उसके साथ साथ फिर देखें, आज से कुछ दिन पहले साठ रुपये कम था, एक सौ साठ रुपये इसमें तकरीबन डेढ़ सौ रुपये पर लीटर था, आज दो सौ दस रुपये हो गए।
हाँ।
तो पैदावारी लागत हम पे कितनी गुना बढ़ गई।
जो एक टैंकर हमें इक्कीस बाईस लाख रुपए में पड़ता था, आज वो टैंकर हमें पचास लाख रुपए में पड़ रहा है।
सही। तो आपको लगता है ये सब जो है किया कराया ये खान साहब की वजह से हुआ?
पैदावारी लागत। और I hope so कि उनकी नाअहलियों की वजह से और उनके ऊपर जो हम पे मुसल्लत लोग थे, जो कि उस फील्ड के माहिर नहीं थे, उनको बिठा दिया गया था, हम पे मुसल्लत कर दिया गया था।
हाँ। हम्म हम्म
उनकी नाअहली की वजह से और बर वक्त कोई अच्छे इकदाम ना करने की वजह से हम इस हाल पे पहुँचे हैं।
तो मौजूदा हुकूमत से आप खुश हैं?
मैं खुश नहीं हूँ जी। देखें, हम कारोबारी लोग हैं, हमारा बेसिक मकसद होता है हमें लेवल फील्ड दी जाए, हमें एक ग्राउंड दिया जाए जिसमें हम कारोबार कर सकें।
हम्म सही।
जब कोई कारोबार हमें नहीं करने देगा या हमारे लिए इतने रोड़े अटका देगा तो वो चाहे किसी की भी हुकूमत हो, हमें उससे क्या लेना देना।
हम्म हम्म ऑब्वियसली हाँ।
Business मैन जो है खुसूसन दुनिया में, सारी दुनिया में और पाकिस्तान में भी किसी पार्टी का नहीं होता।
सही।
हम तो जो बरसर इक़्तिदार पार्टी होती है, जो हमारे सरपरस्त कहलाते हैं, जो रियासत चलाते हैं
जो आपके अ, जो है सारे हकूक पूरे कर रही हो।
जी, जो रियासत चलाते हैं। देखें जी, पूरी मईशत हम हम कितना टैक्स देते हैं, सिर्फ कराची शहर सेवेंटी सिक्स परसेंट टैक्स देता है पूरे पाकिस्तान का।
हम्म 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 हम्म
तो कराची को ही आप लोग जो है ना इतने वबाल में डाल देंगे, ना गैस है, ना बिजली है, ना ना आर्डर का मसला है, स्नेचिंग यहाँ सबसे ज़्यादा है, कैसे चलेगा पाकिस्तान?
सही।
तो कराची को तो इनको चाहिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट दें। और बहरहाल जी अल्लाह पाक इनको हिदायत दे, अल्लाह पाक हम पे ऐसी करम नवाजी करे।
ये तो इस तरह के इश्यूज हैं कि जिस पे हम जब भी बैठ के बात करेंगे तो बात निकलती है तो बहुत दूर तलक चली जाती है।
बहुत दूर
तो इसीलिए हम यही कहेंगे कि अल्लाह अ, हम सबको हिदायत दे और जो हमारे सरों पर बैठे हैं कम से कम उनके अंदर एक एहसास होना चाहिए अपनी आवाम के लिए।
सिर्फ इतना कर लेना जो किसी के कारोबार को बंद ना करें।
हाँ।
जो एक आदमी कारोबार कर रहा है उसको कारोबार तो करने दें।
हम्म
सी एन जी सेक्टर को इन्होंने बिल्कुल क्लोज कर दिया, बंद कर दिया, दीवार से लगा दिया।
हाँ। हाँ।
अब उस गैस का ये क्या करेंगे? अब कोई गैस ले भी आता है, हमारे किस काम की गैस है? लोग गाड़ियाँ कन्वर्ट कर चुके हैं, दो दो ढाई ढाई महीने एक आदमी अपनी गाड़ी घर में खड़ी रखे।
हम्म
पब्लिक ट्रांसपोर्ट का कोई हाल नहीं है हमारे यहाँ के चले, अगर वो नहीं है कोई मेट्रो ट्रेन यहाँ भी चले, कोई मेट्रो बस यहाँ भी चले कराची में, ठीक है, आप अपनी गाड़ी खड़ी कर दें, आप मेट्रो यूज़ करें।
सही। तो यहाँ पे अभी चल तो रही हैं बसेस?
नहीं जी, कहाँ है, ख्वाब में ही है खाली।
मुझे ये बताएं, patron in chief all city ताजर इत्तेहाद से भी ताल्लुक है आपका, ये क्या है?
देखिए जी, ये यहाँ पे एक तंजीम है जो कि ताजरों की भलाई के लिए बनाई गई है।
हम्म
वक्तन फ़वक्तन Government की तरफ से या कहीं से कोई भी मामलात आते हैं, हम फ्रंट पेज पे जाके Government से मुज़ाकरात करते हैं।
हम्म
कोविड में भी हम बार बार जाते रहे, बहुत क्राइसिस में
कोई भी ऐसा मसला या इशू आता है तो सबसे पहले वो आप तक पहुंचता है।
हमारे तक पहुंचते हैं। हमारे पास तकरीबन कोई अस्सी मार्केटें हैं, अस्सी से भी ज़्यादा हैं कराची में, जितनी बड़ी बड़ी तारिक रोड हैं, सदर है, क्लिफ्टन की मार्केट्स हैं, सैनिटरी मार्केट्स हैं, जितने भी कारोबारी बड़ी बड़ी मार्केट्स हैं, वो अपनी मार्केट के साथ साथ हमारी आल सिटी ताजर इत्तेहाद के साथ भी ज़म है।
और हम ताजरों की बेहतरी के लिए और ताजरों पे जो जिस किस्म का कोई मामला आता है उसको हल करने के लिए फ्रंट पेज पे जाके इख्तिदार आला जो लोग होते हैं उनसे बात करते हैं, उनके मसाइल हल करते हैं।
जब अचानक से ये खबर सुनने को मिलती है कि ताजर एसोसिएशन ने हड़ताल कर दी, मतलब होता है अक्सर, तो न्यूज़ में सुनते रहते हैं हम लोग।
देखिए जी, अक्सर ऐसे ऐसे ये लोग ब्लंडर कर देते हैं। अभी एक सेल टैक्स में एक आया P O S, point of sale, उसमें इन्होंने पहले ये ऑप्शन रखा कि जिस जिस मशीन जिस दुकान जो है तकरीबन कोई हज़ार स्क्वायर फुट की दुकान हो, जिसमें क्रेडिट कार्ड की मशीन हो, जिसमें ए सी लगा हुआ हो, वो अपनी सारी सेल जो है वो रिकॉर्ड करेगा और एफ बी आर को हाथ पे हाथ टैक्स भरेगा।
अच्छा।
मगर इन्होंने तो कोई दुकान का खांचा ही नहीं छोड़ा, जो भी था बस सबको उसमें लपेटे में ले लिया। इतने सारे टैक्सेस के बाद पॉइंट ऑफ सेल, ये क्या, इसकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं थी।
हाँ, हाँ।
हमारे ताजिर बरादरी का ये मुतालबा था कि हम पे कोई फिक्स टैक्स एक और लागू कर दें और हम उसे देते रहें। इतना रिकॉर्ड मेंटेन करना, देखिए जी, एक आम ताजिर जो दुकानदार कपड़े की दुकान पे कोई बैठा हो, वो क्या हर एक चीज़ की कंप्यूटर लेके एंट्री करे, अपना पूरा माल एंट्री करे, फिर लोगों को एफ बी आर को दिखाए। तो आप जो एक्सपेक्टेशन करते हैं, एक मिला साल है कि आपको सौ अरब रुपए टैक्स चाहिए, उसको ना हम पे लागू कर दें फिक्स टैक्स, हम देने को तैयार हैं। मगर इस तरह हर थोड़े दिनों बाद एक नया बजट, एक मिनी बजट आ जाता है, जिसको हम देखते हैं तो वो हमारी
exactly, जब ये बजट की न्यूज़ आती है तभी पता चलता है कि ताजरों ने जो है हड़ताल कर दी।
ऐसे बिल्कुल यही रीज़न होता है।
तो ये रीज़न होता है,
हमें कोई लेवल फील्ड नहीं दी जाती, जो भी अरबाब इख्तियार लोग आते हैं उनका सारा नज़ला हम पे ही गिरना होता है।
हाँ।
ताजर बरादरी पे।
हाँ।
किसी तरह इनको ना परेशान करें और इनसे ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स लें। मैंने आपको पहले ही बताया, पूरे पाकिस्तान का छिहत्तर परसेंट टैक्स जो है वो कराची शहर दे रहा है। कराची गरीब की माँ है, यहाँ जो भी आता है माशाल्लाह भूखा नहीं सोता, उसके जेब में पैसे होते हैं। तो ये पता नहीं क्यों कराची को टारगेट करते रहते हैं।
सारी मेन इंडस्ट्रीज जो हैं वो कराची में ही हैं, सबके हेड ऑफिसेज जो हैं वो भी कराची में ही हैं, और फिर कराची से जो है सौतेलों जैसा सलूक क्यों किया जाता है?
देखिए जी, यहाँ सड़कें आप देखें क्या हाल है, आप तो दो चार दिन से इधर देख रही होंगी ना, सड़कों का बुरा हाल है, बिजली यहाँ नहीं है, गैस यहाँ, लॉ एंड ऑर्डर की इतनी ख़राब सिचुएशन है यहाँ कि आप कहीं रास्ते में खड़े होते हो, कोई बाइक वाला आपके करीब से भी गुजरते हैं, आपके दिल में डर आता है, मेरा मोबाइल गया, मेरा वॉलेट गया।
हाँ। हाँ, हाँ, आपको लगता है कि बस
बिल्कुल ऐसा सूरत हाल है। आप सिग्नल पे भी खड़े हैं ना और कोई बाइक आपके बराबर में आके रुकती है तो बस आप समझते हैं कि मैं लुट गया। अभी क्या
मतलब इतने डरे हुए लोग हैं यहाँ,
इतने हर दूसरे दिन देखें जी, किसी ताजिर को कभी मार दिया जाता है, किसी को गोली लग जाती है, कोई जख्मी हो जाता है। हम तो यहाँ हर एक चीज़ से नबा आजमाए।
So what do you think who is the responsible, किसको चाहिए कि इन चीज़ों पे?
रियासत पाकिस्तान जी, जो लोग बरसर इक़्तिदार हैं वो तो देखें आप अपने साथ कितने बड़े बड़े काफिले लेके घूम रहे होते हैं, जैमर लगाए होते हैं, क्या कुछ किया हुआ होता है उन्होंने।
हाँ। हाँ।
सारी सिक्योरिटी के उनके अखराजात देखें कितने, तो एक आम आदमी के लिए कोई सिक्योरिटी नहीं है, कोई कोई उसकी सुनवाई नहीं है।
बिल्कुल
जहाँ जाए जिधर जाए उसको कोई नहीं पता उसको किसने कब लूट लेना है, उसकी ज़िंदगी भर की कमाई चली जाती है। चोरी डकैती सबसे ज़्यादा है यहाँ, ना रास्ते सेफ हैं, बहुत ही बुरा हाल है कराची का जी। कराची के लिए तो मैं कहता हूँ एक स्पेशल पैकेज, जैसे इमरान खान बोलते बोलते थक गया, कोई वादा उसने वफा नहीं किया, पता नहीं कितने अरब का पैकेज लेके हमारे लिए कराची में आके हमें कह के जाते थे, वो कुछ नहीं किया। इससे अब जो बरसर इक़्तिदार लोग हैं, खुदारा मेरी उनसे गुजारिश है, फरमाइश है, इल्तजा है, हाथ जोड़ के इल्तजा है कि खुदारा कराची के लिए कुछ करें। कराची में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत ख़राब है, इसके लिए कुछ करें। एफ बी आर का किबला दुरुस्त करें। हम टैक्स देना चाहते हैं, हम टैक्स चोर नहीं है, हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स दें, मगर हमसे कोई तरीके सलीके से टैक्स तो ले। ये गुंडागर्दी और हर रोज़ एक ऐसा दर खोल देना जिससे एफ बी आर जो है ना वो, और एफ बी आर तो नहीं मगर एफ बी आर में काम करने वाले लोग दिन ब दिन तरक्की करते जा रहे हैं और एफ बी आर और पाकिस्तान के जो कौमी ख़जाने में टैक्स जमा होना होता है वो पूरे तरीके से सही तरीके से जमा नहीं हो पाता।
बिल्कुल जी, ये कोई तरीका नहीं होता है। अगर आप किसी से मतलब इस तरह की कोई बात करनी भी है या टैक्स मतलब आपको चाहिए भी है तो इस तरह से नए नए नोटिस भेज के तो तंग नहीं करना चाहिए किसी को। मैं आपकी बात से एग्री करती हूँ और मैं चलती हूँ अभी एक ब्रेक पे। व्यूअर्स, मैं मिलती हूँ आपसे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। Welcome back viewers, हम आ गए हैं ब्रेक से वापस और इस वक्त हम बैठे हैं शुएब खान जी के साथ और बड़ी अच्छी इनके साथ चिट चैट चल रही है। मुझे ये बताएं कि आपको क्या लगता है लोगों को किस तरह से चैरिटी की तरफ आना चाहिए? आपका जो हॉस्पिटल है उसको ऑब्वियसली अगर आप एज अ चैरिटी हॉस्पिटल आपने खोला हुआ है तो लोगों को चैरिटी की तरफ किस तरह से आना चाहिए अगर कोई करना चाहे तो?
देखें जी, लोग समझते हैं कि शायद आपके पास बहुत माल मता और दौलत है और एक्स्ट्रा है तो ही आप चैरिटी कर सकते हैं, जबकि मैं अपने मेरे अपने जहन की इस्तलाह है और मेरा ये ख्याल है कि चैरिटी हर एक इंसान कर सकता है जो इस दुनिया में आया है।
सही।
चैरिटी सिर्फ रुपए पैसों से नहीं होती, चैरिटी हम सब इंसान जो इस दुनिया में आए हमारे पास एक कीमती तरीन चीज़ होती है, हमारी सबसे कीमती तरीन चीज़ वो है हमारा वक्त। हम उसका तयन करते हैं सुबह उठ के कि हमने ये अपना वक्त कहाँ सर्व करना है। तो मैं चाहता हूँ कि जो उस अपने कीमती तरीन चीज़ में से कुछ लम्हे निकाले राह खल्क खुदा के लिए, जो उसकी कैपेसिटी में काम है। आप कुछ नहीं करें, सौ रुपये के एक दर्जन केले आते हैं, आप किसी भी फारिग टाइम में कभी ना एक शॉपर में सौ रुपये केले लें, अपने करीब किसी भी हॉस्पिटल में जाके जो मेरा मरीज़ आपको नज़र आए उसके सराहने रखें, उसे तबीयत पूछें, उसे उसे ये इत्मीनान दिलाएं कि आप ठीक हो जाएंगे, आप अल्लाह पाक करम करेगा।
हम्म।
आप यकीन कीजिएगा, आप जब जाएंगी ना वो हर शख्स को बुला बुला के कहेगा ये कोई आया था, मुझे केले देके गया, मुझे दुआएं दे के गया, मेरी खैरियत पूछ के गया।
हम्म।
उसका दिमाग ही अपनी बीमारी से हट जाएगा।
हट जाएगा।
तो क्या हम इतना नहीं कर सकते कि महीने में एक दफ़ा किसी एक दिन हम आधे घंटे के लिए किसी भी हॉस्पिटल में जाके काम कर सकते हैं?
हम्म।
यकीनन हम कर सकते हैं।
बिल्कुल।
और जब जब हम ये करेंगे, हमारे घर में हमारे बच्चे देखेंगे तो वो भी यकीनी तौर पे आदत पड़ेगी।
उनको भी इस चीज़ की आदत पड़ेगी। हाँ।
तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बेबहा पैसा है तो आप चैरिटी करें। आप रास्ते में कोई ऐसी चीज़ है जो कि हडल्स बनती है लोगों के लिए, उसको हटा दें।
हम्म।
हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जो रास्ते से कंकर भी उठा के साइड पे रखता है, पता नहीं कितना बड़ा वो है।
हम्म। बिल्कुल।
कोई आप नहीं आपके पास आया किसी भी हाजत लेके, आप उसकी हाजत पूरी नहीं कर सकते, आप उसे झाड़ें ना, उसकी बात तसल्ली से सुनें, उसको दिल को तसल्ली दें और देखिएगा वो कितना इत्मीनान होकर आपके पास जाएगा, हालांकि आपने उसको कुछ नहीं दिया।
हम्म। सही। ये सारी बातें जो हैं वो एक ही चीज़ से रिलेट करती हैं और उसको एहसास बोला जाता है। अगर आपके अंदर एहसास नहीं है किसी के लिए तो मेरा यकीन माने कि आपका कोई फ़ायदा नहीं है कि आप इंसान कहलाएं। वो इंसान मेरे ख्याल में इंसान कहलाने के लायक ही नहीं होता कि जिसके अंदर एहसास ना हो। It's all about you know, एक फील आएगी आपको, अगले का दर्द जो है आप फील करेंगे तो आपको लगेगा कि वो दर्द में है। So this is all about. But बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, आप जो है अल्लाह की मखलूक की खिदमत कर रहे हैं। इसके अलावा अब आ जाते हैं, ज़रा शो को नॉर्मल करते हैं और चलते हैं आपकी पर्सनल लाइफ की तरफ। मुझे ये बताएं, स्कूलिंग कहाँ से थी आपकी?
स्कूलिंग जी कराची शहर से ही थी और जिस वक्त में मैंने I have done my inter in nineteen eighty six eighty six में मैं इंटर कर चुका था और एटी नाइन में मैं अपनी ग्रेजुएशन भी कर चुका था।
हम्म। हाँ। अच्छा। अच्छा।
तो उस टाइम पे तो सिर्फ सरकारी स्कूल हुआ करते थे और हमने भी सरकारी स्कूलों में पढ़ा और अल्लाह का फ़ज़ल है कि फिर Business भी किया और एक कामयाब ज़िंदगी की तरफ राग़िब हुए।
सही। अच्छा। हम्म। हम्म।
फिर मैंने एम बी ए किया। एम बी ए तो मैंने बड़ा लेट किया, तकरीबन नाइन्टी सेवन नाइन्टी एट में मैंने।
अच्छा। अच्छा, इतना लेट क्यों, इतना गैप कैसे आया?
बस वो एक तो उस टाइम ज़माने में जब मैंने ग्रेजुएशन अपनी मुकम्मल की तो कराची में एम बी ए करने का कोई इदारा नहीं था और कोई इस तरह कंप्यूटर इंस्टीट्यूट भी नहीं थे ना।
हम्म। हाँ। सही।
उस वक्त कंप्यूटर को इतना कोई जानता था ना पहचानता था। ये हमारे हमारे सामने ये सारी चीज़ें आई तो हमने भी इससे इस्तिफ़ादा किया और हम मैंने एम बी ए किया उस वक्त तकरीबन नाइनटीन नाइन्टी एट में I have done my M B A.
मतलब इस तरह की फैसिलिटीज नहीं थी तब। अच्छा। हम्म।
तो बस उसको Business में इम्प्लीमेंट भी किया और अल्लाह का लाख लाख करम है कि एक सक्सेसफुल लाइफ भी गुजारी, एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन भी रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर अल्लाह पाक ने हमसे हमें ये सादत दी कि हम चैरिटी में आए, ये काम भी शुरू किया।
अच्छा।
तो मुझे तो ये तमाम जर्नी में सबसे जो लास्ट पार्ट है चैरिटी का, वो मुझे सबसे अच्छा लगता है।
सही।
क्या खूब कहा है किसी शायर ने कि छाँव देते हैं जो सहरा में किसी को, छाँव देते हैं जो सहरा में किसी को, मेरा दिल ऐसे दरख्तों को वली कहता है।
जी जी। हाँ।
आप कभी देखें, हर इंसान को उस दरख्त की मानिंद होना चाहिए कि वो खुद सहरा में खड़े होकर धूप बारिश हर तरह की चीज़ को बर्दाश्त करता है, सोबतों को, मगर उसके छत्तर छाँव कोई भी शख्स आ जाए तो वो उसको छाँव देता है।
क्या बात, वो उसको हाँ।
और दूसरा भी इसी तरह अल्लामा इकबाल साहब का ही शेर है कि आदाब मेज़बानी अगर सीखना है तो दरख्तों से सीखो।
सही।
आदाब मेज़बानी अगर सीखना है तो दरख्तों से सीखो, जो अपने छाँव में आने वाले किसी भी चरिन परिन इंसान से उसकी ज़ात पात नहीं पूछता।
क्या बात।
वो तो कहता है जी आए कोई भी।
हाँ, बिल्कुल।
और आप देखें, ये भी एक चैरिटी का हिस्सा है कि आप अपने अतराफ़ कहीं भी कोई जगह देख के उसको एक दरख्त लगाएं वहाँ पे, अपने वालिदैन के इसाले सवाब के लिए, अपने बच्चों के नाम पे, अपने वाइफ के नाम पे।
आजकल गर्मी बहुत पड़ रही है, आप कहीं पानी का जो है कूलर लगवा सकते हैं।
बिल्कुल,
मतलब यही तरीके होते हैं
जी। मैंने मैंने अपने हॉस्पिटल के बाहर एक मिनरल वाटर प्लांट लगाया।
अच्छा।
और उसके साथ एक चिलर भी इन लगाया हुआ है। तो वहाँ पे बहुत ठंडा यख पानी सुबह सुबह लोग कूलरों में भर के लेके जाते हैं और तकरीबन सत्तर हज़ार लीटर की कैपेसिटी है उसकी पर डे।
अच्छा।
एक दिन में सत्तर हज़ार लीटर वो पानी को मिनरल करके, मतलब उसमें कोई भी पानी आप डाल दें।
हाँ।
और मिनरल वाटर तो जो आपको पता है इतना महंगा है कि हर एक आदमी मिनरल वाटर अफोर्ड नहीं कर सकता। तो मेरे यहाँ से लोग सुबह सुबह कूलर भर के ले जाते हैं, वो सारा दिन वो चिल रहता है पानी, पूरे गोले गंडे की तरह उससे पानी निकलता है, इतना चिल चिल करता है और वो वो हमें ना हीट वेव जब भी कभी आती है कराची शहर में, तो जो मरीज़ हीट वेव का शिकार होकर आते हैं जिससे गर्मी लग जाती है, उसमें भी हमें बहुत काम आता है।
मतलब बिल्कुल वो आइसी।
हम उसके पेड़ हमारे पास होते हैं, वो पेड़ भर के हम उसको पाँव में और सर पे रखते हैं। तो
चलें जी, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, जो है लोगों का इतना ख्याल भी कर रहे हैं और उनका इलाज भी मुफ्त में कर रहे हैं। बहुत ही नेक कामों की तरफ आपका रुझान है। मुझे ये बताएं कि शादी की आपने, लव मैरिज की या अरेंज मैरिज की?
मिक्स थी, लव भी थी।
पहले
हमारे हमारे दौर में मैंने जब शादी की नाइनटीन नाइंटी थ्री में, उस वक्त इतना कोई कॉन्सेप्ट था नहीं लव मैरिज का। बड़ा अगर लव होता भी था तो वो ऐसा था कि सालों साल ख़त लिखो तो ख़त जाए तो ख़त आए।
<laughs>
आजकल की तरह डिजिटल दौर नहीं था।
सही।
और अरेंज इस वजह से थी कि वालिदैन गए, रिश्ता लेके आए और मेरी शादी हुई। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज तकरीबन तीस बत्तीस साल हो गए। हम बहुत अच्छी जर्नी गुजार रहे हैं और बहुत अच्छा लगता है मुझे। मेरे बच्चे भी सब पढ़े लिखे हैं और Business भी करते हैं।
सही।
मुझे मेरे Business बच्चों ने ही Business से फारिग किया, तो मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है वो चैरिटी के लिए वक्फ की।
फिर आपके हॉस्पिटल आपने बना लिया।
अगर मैं ज़रिए माश में ही लगा रहता अभी तो मैं कैसे चैरिटी करता। तो मुझे मेरे बच्चों ने Business से फारिग किया और मैंने अरसे पाँच साल से और अपने आने वाली जो भी अल्लाह पाक ने मुझे ज़िंदगी दी है मैंने चैरिटी के लिए वक्फ कर दिया। मैं अब कोई काम नहीं करूँगा, सिर्फ चैरिटी किया करूँगा। और मैं लोगों को ये ऑफ़र करता हूँ इल्तिजा भी करता हूँ, रिक्वेस्ट भी करता हूँ कि इस काम की तरफ आके देखें।
सही।
ज़रूरी नहीं है कोई हॉस्पिटल बनाए, कोई भी आप काम करें, आप देखिएगा कि आपकी लाइफ इतनी सुकून वाली हो जाएगी कि आप अपने आप को ना बहुत टेंशन फ्री महसूस करेंगे।
दिल का सुकून मिलता है। हाँ। सही। सही।
और ज़ाहिर है अल्लाह पाक का वादा है कि जो अल्लाह की राह में एक लगाता है तो उसका सत्तर मिलता है।
बिल्कुल।
मैं उसका सबूत हूँ।
हम्म।
मैंने अल्लाह से कारोबार किया, अल्लाह पाक ने मुझे एक का सत्तर दिया।
सही। हाँ।
मुझे कुछ नहीं पता होता कहाँ से आ रहा है, मगर मुझे बड़ा अच्छा लगता है।
चलें जी, हमारी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक और अल्लाह करे कि आप आगे जाएं और और आप लोगों की खिदमत करें और जो आप काम कर रहे हैं इसमें अल्लाह और आपको आगे लेकर जाए। मेरे शो का वक्त होने जा रहा है ख़त्म, लेकिन जाने से पहले हमारी यूथ को, यंग जनरेशन को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए जी, मैसेज ये है कि इंसान जो है ना यहाँ इस दुनिया में जो आया है तो किसी न किसी मकसद से आया है, तो चाहिए कि इंसान अपने उस मकसद पे रहे। सबसे पहले अपनी तालीम पे तवज्जो दें, अपने वालिदैन का इज़्ज़त और एहतराम करें और माशरे में एक ऐसा किरदार अदा करें कि उन वालिदैन को फ़ख्र हो कि यह हमारा बच्चा है और इसने माशरे में एक मुस्बत किरदार अदा किया। उसके साथ साथ जब भी कभी आपको मौका मिले तो आप अपने करीबी अतराफ़ में देखते हुए और लोगों की मदद ज़रूर करें, किसी भी तरह से, ज़रूरी नहीं रुपए पैसे से, किसी भी तरह से अपने अमल से ये करें, इस तरह मदद करें कि उनको ज़हनी आसूदगी हो। हमारे यहाँ आजकल पाकिस्तान शहर में, खुसूसन कराची में ज़हनी आसूदगी बिल्कुल नहीं है। लोग इंतहाई टेंशन और परेशानी में वक्त गुजारते हैं। खुदारा लोगों से लड़ें झगड़ें ना और अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें ताकि ज़िंदगी अच्छे तरीके से गुजर सके।
Thank you so much, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। और व्यूअर्स, मैं मिलूंगी आपसे अपने अगले शो में एक नए गेस्ट के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।